हेलो एब्रीबान कैसे हैं आप सभी एक्चुली आज मैं किसी भी मेकप प्रॉड़क्ट के बारे मैं या मेकप टुट्योरियल नहीं बता रहे हैं बताने वाली हूं आज हम ऐसे ही नॉर्मल बात करेंगे एक्चुली होता क्या है कि आज के टाइम पर भी लोग कहते तो हैं कि सारे प्रॉफिशन बेस्ट होते हैं सेम हार्ट वर्क होता है सारी चेज़ों होते हैं लेकिन मुझे अभी भी ऐसा लगता है कि अगर बंटु टैन की रेटिंग में मेकप आर्टिस्ट का जो प्लेस होता ह है वो टैन नंबर पर अभी भी टैन नंबर पर ही आ रहा है ऐसा क्यों हो रहा है चीज़े समझ में नहीं आती क्योंकि फैमिली होती है अगर फैमिली में से आपके बच्चे कोई बुमिन मेकप आर्टिस्ट ये लाइन प्रॉफिशन चूज करते हैं तो काफी ज्यादा मु राइट ऐसा मैंने देखा है अक्सर क्योंकि रिसेंटली में मैंने अपने एक स्टूडेंट से बात करी थी तो उसके लिए काफी डिफिकल्ट था ये अपना करियर सेलेक्ट करना क्योंकि उनके घर में सारे सब गर्मेंट जॉब में थे एंड वो अपनी ये लाइन चूज करना चाहती है तो उनकी लिए काफी डिफिकल्ट हुआ अपने पैरेंस को रेडी करना इसलिए मैं ये बात रख रही हूं कि मतलब इतना डिफिकल्ट क्यों है जबकि एक जो मेकप आटिस्ट होता है उसका जो प्रॉफेशन होता है तो मैं तो ये कहूंगी कि सबसे फर्स् पर ही उसको वैल्यू देनी चाहिए क्योंकि आज के टाइम पर ग्रॉमिंग इतनी ज्यादा इंपर्टेंट हो गई है कि कोई भी बिना ग्रॉमिंग के घर से बान निकलना पसंद नहीं करता है राइट आप इंटर्व्यू देख लीजिए या फिर कोई भी प्रॉफेशन देख लीजिए जब बात इंटर्व्यू की होती है तो बातचीत करने के साथ साथ उसकी सेल्फ ग्रॉमिंग भी देखी जाती है कि किस तरीकी के वह कपड़े पहने हुए हैं किस तरीकी की एसरी जो नहोंने वियर कर रखी है मेकप किस तरीके का ज्यादा हाई तो नहीं यह पर देखी जाती है एंड यह सारी चीजें जो नॉलेज होती है वो एक मेकप आर्टिस्ट के प्रॉशे प्रॉफेसंजर रिलेटिड होती है राइट तो फिर भी लोग इस बात को नहीं समझ रहे हैं सिर्फ इतना ही नहीं जो मेकप आर्टिस्ट होता है सिर्फ उसकी जो स्किल होती है वो मेकप करना ही नहीं होती है काफी सारे स्किल्स वो साथ साथ गेन करता है लाइक बिजनिस कैसे करना है क्लाइन को कैसे सैटिसफाइड करना है चीजों को किस तरीके से मैनेज करके रखन है एक लाइन क्रियेट करना बहुत ज्यादा डिफिकल्ट होता है हम किसी का इस्पेशल डे अपने हाथों में लेते हैं तो उस दे की जिम्मेदारी पूरी हमारे हाथ में होती है कि वह अपने इस्पेशल डे पर किस तरीके का दिख रहा है इस्ट्रेस हैंडलिंग राइट अगर चीज़े खराब हो जाती है तो किस तरीके से चीज़ों को ठीक करना है क्रियेटर एडिटर काफी सारे स्किल्स हैं आज के टाइम पर ना तुछ शादियां रुकेंगी ना पार्टीज रुकेंगी ना कोई भी फंक्शन रुकेगा और उन में जो सबसे ज़्यादा इंपोर्टन पार्ट होता है आपकी ग्रूमिंग होती है क्योंकि हर कोई एक से की चला हुआ आ रहा है कि हमको अच्छा दिखना है बैस्ट दिखना है आज कल तो लोगों को ठीक है तो मैं बस यह कहना चाहूंगी कि सारे प्रॉफेशन को वैल्यू दें सेम रिस्पेक्ट दें यह अपनी चॉइस पर डिपेंड करता है कि किस तरीके से आप अपना प्रॉफेशन स्लेक्ट कर रहे है एंड उसमें आपको खुशी मिल रही है जब आपको अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग आपका प्रॉफेशन मिलेगा तो आपको खुशी भी होगी तो काम करने में मज़ा भी आएगा आगे बढ़िए मोटिवेट करिए एक दूसर प्रॉफेशन स्लेक्ट करिए ताकि आपकी अर्निंग भी हो एंड हैपिनेस भी आपको मिले तो थैंक्यों मुझे यही कहना था आज आपको अगर मेरी बात अच्छी लगी हूं तो रिल को लाइक कर दीजिए थैंक्टू बबाए